Hi everyone, I am Dr. Nitish Jhawar, Laparoscopic, Robotic and Laser Surgeon, Apollo Hospital, Navi Mumbai and uh, Neolta Specialty Clinic, Vashi, Navi Mumbai. आज के वीडियो में हम बात करेंगे लेज़र इन फिस्टुला। भगंदर का जो इलाज है वो लेज़र के यूज़ के साथ किस तरीके से किया जा सकता है। भगंदर या फिस्टुला वो प्रॉब्लम होता है जिसमें जनरली पस का डिस्चार्ज आता है मोशन की जगह से या मोशन की जगह के साइड से, और ये काफ़ी परेशान करने वाली बीमारी है। ये बीच बीच में कभी ठीक होती है, कभी बिगड़ती है, और हर बार आपको ऐसा लगता है कि कुछ दवाई लेने से ये ठीक हो गया, लेकिन ये फिर से वापस आ जाता है। फिस्टुला में या भगंदर में सबसे बड़ा चैलेंज ये रहता है कि Piles या Fissure के कंपैरिजन में ये जो सुरंग है या ये जो छोटा सा टनल है या जिसको हम ट्रैक्ट बोलते हैं, ये जो मांसपेशियां होती हैं जो मोशन के कंट्रोल के लिए ज़रूरी होती हैं उनके थ्रू होके जाता है। अब हमारे पास जो ट्रीटमेंट के जो ऑप्शंस हैं, जो उपचार की जो विधियां हैं, उसमें हम क्षार सूत्र से लेके और एंडोस्कोपिक ट्रीटमेंट से लेके और कटिंग विद स्फिंक्टर रिपेयर जैसे सारे तरह के ऑपरेशंस करते हैं। किसी भी एक बीमारी को ट्रीट करने के लिए अगर इतने सारे तरीके हों तो उसकी वजह यह रहती है कि एक कोई तरीका हर तरह के फिस्टुला के लिए उपयुक्त नहीं है। अगर हम मोटे तौर पे देखें तो जो लेज़र से हम जो फिस्टुला का ट्रीटमेंट या भगंदर का ट्रीटमेंट करते हैं, इसमें स्फिंक्टर मसल्स को चोट पहुंचने का जो चांसेस है वो ऑलमोस्ट ज़ीरो होता है। ये स्फिंक्टर सेविंग प्रोसीजर कहलाती है या वो प्रोसीजर कहलाती है जिसमें मांसपेशियों को कोई भी नुकसान नहीं होगा, वो छोड़ दी जाएंगी या स्पेयर कर दी जाएंगी। अगर आपको लेज़र के यूज़ को डिटेल में समझना है कि किस तरीके से हम लेज़र इस तरह की सर्जरीज़ में यूज़ करते हैं, तो वो आप जो मेरा एक सेपरेट वीडियोस पे है वो देख सकते हैं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। उस वीडियो पे जाके आप ये समझ सकते हैं कि लेज़र किस तरीके से फिस्टुला के ट्रैक्ट्स को क्लोज करने में सहायक होता है। यहाँ अगर हम बात करें कि हमने अगर लेज़र का ट्रीटमेंट ऑप्ट किया है तो किस तरह का ऑपरेशन होने वाला है। अगर हम फिस्टुला देखते हैं तो फिस्टुला एक ट्रैक्ट है जिसका एक ओपनिंग स्किन पे है और दूसरा ओपनिंग एनल कनाल के अंदर है। अब ये ओपनिंग स्ट्रेट भी हो सकता है, एक भी हो सकता है और मल्टीपल भी हो सकता है। Depending on the type of fistula हम डिसाइड करते हैं कि स्फिंक्टर के दोनों जो मांसपेशियां हैं, जो इसको हम अंदर और बाहर की जो मांसपेशियां इंटरनल और एक्सटर्नल स्फिंक्टर बोलते हैं, उनके बीच में उस ट्रैक्ट को डिस्कनेक्ट करें या जहां पर अंदर की तरफ ये एनस में एकदम पास में खुल रहा है वहां पर इसको डिस्कनेक्ट करें। ये जो दोनों प्रोसीजर्स हैं ये कहलाती हैं लिफ्ट या DLPS। इस तरह की टेक्निक से ट्रैक्ट को डिस्कनेक्ट करने के बाद या जो वो सुरंग है या जिस तरह का एक रास्ता बना हुआ है उसको एक जगह ब्रेक करके और अंदर से लेज़र के यूज़ से उस रास्ते को या उस ट्रैक्ट को हम बर्न करते हैं और उसी समय वो रास्ता अपनी जगह पर श्रिंक हो जाता है। क्योंकि लेज़र का जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया है, दूसरे वीडियो में भी डिस्कस किया है कि इसकी एक प्रॉपर्टी होती है कि ये जो टिश्यू है उसको सुखा देता है। जब ये सुखाता है तो जो ट्रैक्ट बना हुआ है, जो सुरंग बनी हुई है, वो अपनी ही जगह पे बंद हो जाती है। क्योंकि हम ट्रैक्ट को बाहर नहीं निकाल रहे हैं, किसी तरह का कोई कटिंग नहीं कर रहे हैं और स्फिंक्टर को कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहे हैं, तो इसके कई सारे फ़ायदे होते हैं। अगर हम इसके फ़ायदे देखें तो जो सबसे इम्पॉर्टेंट और पहला चीज़ है वो है मोशन का कंट्रोल नहीं जाता है, इनकॉन्टिनेंस होने के चांसेस ऑलमोस्ट ज़ीरो है। अगर हम रिकरेंस की बात करें तो फिस्टुला में लेज़र का यूज़ अगर करेक्ट इंडिकेशन के लिए किया जाए तो इसके रिकरेंस के चांसेस भी काफ़ी कम है। बाकी जो समस्याएं जो इससे जुड़ी रहती हैं कि वूंड अगर बहुत बड़ा हो तो उसको हीलिंग में बहुत टाइम लगता है, तो इसमें हीलिंग भी बहुत ज़्यादा फास्ट होती है। किसी तरह के सेकेंडरी इन्फेक्शन होने के चांसेस कम हो जाते हैं, आपकी रिकवरी बहुत फास्ट होती है। मोटे तौर पे ब्लडलेस ऑपरेशन हम इसको बोल सकते हैं, इसमें कुछ भी एक या दो बूंद का ब्लड लॉस भी नहीं होता है, क्योंकि सारा जो प्रोसीजर है वो हम डेसिकेशन या सुखाने की विधि से करते हैं, तो जिससे इसमें ब्लीडिंग भी काफ़ी कम होती है और जो रिकवरी है वो बहुत फास्ट होती है, तो वूंड केयर के लिए किसी तरह के एक्स्ट्रा मेजर्स लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो अगर हम कंक्लूड करें तो अगर आपको फिस्टुला या भगंदर की बीमारी है तो लेज़र का ऑप्शंस आपके सर्जन से डिस्कस करना ज़रूरी है। हर तरह की फिस्टुला में लेज़र नहीं किया जा सकता, लेकिन जिन फिस्टुलाज में हम लेज़र कर सकते हैं उसमें ये बहुत ही कारगर तरीका है। आमतौर पर अगर कोई भी एनस से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, वो चाहे Piles हो या Fissure हो या फिस्टुला हो, हम जनरली उसको अपने दिमाग में Piles मान के चलते हैं। जो सिम्टम्स आते हैं, किस तरीके से हमको पता लगता है कि कुछ प्रॉब्लम हो रही है, अगर मोशन की जगह पे पेन हो रहा है, अगर मोशन की जगह पे ब्लड आ रहा है, अगर मोशन की जगह पे इचिंग हो रहा है, तो फिर हमको लगता है कि वहाँ कुछ समस्या है। इन समस्याओं में डॉक्टर के पास कब जाना है और कब आपके जहन में ये चीज़ आना चाहिए कि ये फिस्टुला हो सकता है। अगर आपको किसी भी तरह का डिस्चार्ज आने लगता है या किसी भी तरह का स्राव होने लगता है कि जिसमें कुछ ऐसा स्टिकी मटेरियल जैसा सर्दी में जैसा नाक बहने जैसा कोई चिकटा कुछ पदार्थ निकल रहा है या पस निकलना शुरू होता है या ब्लड इस तरह के से निकलने लगता है जो मोशन के साथ नहीं आता है। अगर आप कभी अपने बाद में अंडरगारमेंट्स चेक करते हैं तो उसमें आपको लगता है कि कहीं कोई स्पॉटिंग हो गया है, तो ये फिस्टुला का सिम्टम होता है। और फिस्टुला के लिए कोई भी नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट नहीं होता है, तो उस दौरान आपको अपने डॉक्टर के साथ इमीडिएट कंसल्ट करना चाहिए, क्योंकि फिस्टुलाज अगर हम अर्ली ग्रेड में या अर्ली स्टेज में ट्रीट करें तो उनके ट्रीटमेंट्स काफ़ी अच्छे होते हैं, रिकरेंस के चांसेस कम होते हैं और मोशन का कंट्रोल जाने का डर बिल्कुल नहीं रहता है। कभी भी हम अगर कोई एनल एरिया में ऑपरेशन के लिए जाते हैं या कभी किसी से बात करते हैं तो एक बहुत ही कॉमन भ्रांति है कि अगर हमने मोशन की जगह पे एक बार ऑपरेशन किया तो मोशन पे से कंट्रोल चला जाएगा, या तो हमको पता नहीं लगेगा कि मोशन कब आ रहा है और अपने आप हो जाएगा, या हम मोशन होल्ड नहीं कर सकेंगे। अब अगर हम लेज़र के ट्रीटमेंट्स की बात करते हैं तो उसमें स्फिंक्टर मसल्स को किसी तरह की कोई चोट नहीं पहुंचती। अब जब हम स्फिंक्टर मसल्स बोलते हैं तो हमारा एक्चुअली उससे तात्पर्य क्या है? अगर हम ये देखें कि अगर हमारे शरीर में कहीं पर भी जो मांसपेशियां हैं उनको हम देख पाते हैं, हम उनका मूवमेंट भी अपने आप समझ सकते हैं, मोशन की जगह की जो मसल्स हैं उसको हम नहीं देख पाते। तो वहाँ पर दो तरह की मसल्स होती हैं जो इस तरह का एक रिंग बनाती है। तो ये एक मसल होती है जो कहलाती है इंटरनल स्फिंक्टर या अंदर का एक स्फिंक्टर है जो आपके कंट्रोल में नहीं रहता है। जैसे हमारे हार्ट की मसल होती है वो हमेशा अपने आप धड़कती रहती है, हमारा उस पर कोई कंट्रोल नहीं रहता है। सेम वे ये मसल मोशन की जगह को हमेशा बंद रखती है। इसके बाहर एक और सर्कुलर मसल होती है जिसको हम बोलते हैं एक्सटर्नल स्फिंक्टर। ये जो मसल या मांसपेशी होती है ये आपके कंट्रोल में होती है। अगर किसी समय ऐसी नौबत आए कि आपको सडनली मोशन जाने की ज़रूरत पड़े लेकिन आप उसको रोकना चाहते हैं, तो ये जो बाहर वाली जो मसल जो एक्सटर्नल स्फिंक्टर कहलाती है इसको आप यूज़ करते हैं इस जगह को स्क्वीज़ करने के लिए। लेकिन ये मसल थक जाने वाली मसल होती है या इसको फटीगेबल मसल बोलते हैं। एक बार ये कुछ थर्टी टू फोर्टी फाइव सेकेंड्स से ज़्यादा इसको होल्ड नहीं कर सकता, इसको फिर से रिलीज होके और फिर इसको होल्ड करना होता है। अगर ऑपरेशन कोई भी कर रहे हैं मोशन की जगह पे और अगर हम इन मसल्स को एक लिमिट से ज़्यादा कट कर देते हैं तो फिर इनका परमानेंट या तो कंट्रोल चला जाता है या ये बहुत वीक हो जाते हैं। ये जो मसल्स हैं ना सिर्फ सर्कुलर ऐसी होती है बल्कि साइड से इस तरह से फ्लैट मसल्स भी होती हैं। तो अगर हम अपने हाथ की मुट्ठी को इस तरह से इमेजिन करें कि इसने ये चीज़ को पकड़ के रखा हुआ है, ये पेन फॉर एग्जांपल मैंने पकड़ा हुआ है, अगर हम इस मसल्स को पार्टली कट करते भी जाएं तो भी ये कंट्रोल फुल्ली नहीं जाएगा, लेकिन एक लिमिट से ज़्यादा अगर हम इसको कट कर दें तो इसकी स्ट्रेंथ कम हो जाती है। और ये वो फाइनल रिंग है जिसको अगर हम अब अगर हम इसको कट कर दें तो फिर ये इसको होल्ड नहीं कर सकेगा। तो ये जो प्रिंसिपल है ये हम हमेशा जब भी एनल सर्जरी करते हैं तो उसमें हम यूज़ करते हैं। फिस्टुला के जो ट्रैक्ट्स होते हैं वो जनरली इन मसल्स के थ्रू इस तरीके से जाते हैं।
अगर हमें बाहर से इसको अप्रोच करना है तो हमको इतना मसल कट करना पड़ता है, लेकिन लेज़र में हमें वो मसल कट करने की ज़रूरत नहीं है, तो मांसपेशी को नुकसान पहुंचने का चांस ज़ीरो परसेंट रहता है। तो अगर किसी के दिमाग में ये डर है कि हम अगर फिस्टुला का ऑपरेशन करेंगे तो मोशन का कंट्रोल चला जाएगा, तो लेज़र वाला जो टेक्निक है वो स्फिंक्टर सेविंग है या मांसपेशियों को बचाने वाला है, तो उसमें इस तरह का कोई भी डर नहीं रहता है। Thank you.